आज हम बात करेंगे भाई, Effect of Catalyst on Rate of Reaction पर तो चलिए शुरू कर दें Effect of Catalyst on Rate of Reaction Catalyst alter the rate of reaction by changing activation energy Catalyst जो होता है भाई वो आपकी Rate of Reaction को Alter करता है Alter का मतलब क्या बड़ा भी सकता है और कम भी कर सकता है ठीक है, By Changing the Activation Energy, Activation Energy को Change करकर ठीक है, अगर Activation Energy किसी Reaction की जादा है तो Reactant को जादा Energy की जरूवत पड़ेगी जिससे की वो क्या कर सके, Transition State तक पहुँच सके भाई ठीक है, तो यहाँ पर अगर Activation Energy जादा होगी किसी Reaction की, तो Rate of Reaction कम होने वाली है और अगर Activation Energy कम हो जाए, तो Reactant आसानी से Transition State पे पहुँच सकता है, और Transition State पे पहुँच गया तो अराम से Product फॉर्म कर सकता है मतलब अगर Activation Energy कम होई, तो Rate of Reaction जादा आने वाली है और Activation Energy जादा होई, तो Rate of Reaction कम आने वाली है हमारे पास दो टाइब के Catalyst होते हैं, एक होते है Positive Catalyst, दूसरा Negative Catalyst Positive Catalyst क्या करता है, Rate of Reaction को बढ़ाता है by Decreasing the Activation Energy, और Negative Catalyst क्या काम करता है Rate of Reaction को कम करता है, by Increasing the Activation Energy जैसा नाम, वैसा काम, Positive मतलब बढ़ाएगा भाई, और Negative मतलब कम करेगा जैसे Negative Marks होते हैं ना, कम हो जाते हैं भाई, Negative Marking है ठीक है, मतलब Marks कम होने वाले है ठीक है, नास टाकर हमें एक Grab बनाए भाई, Energy and Proceed of Reaction में एक Reaction चल रही है, उसकी Energy Profile में ने बनाए हुए है यहाँपर, Reactant की Energy यह है, यह Transition State यह Product कोई Catalyst का यूजँ नहीं करा हुआ है उसकेस में यह पर activation energy कितना है भाई, यहाँपर activation energy इतना है यहाँपर activation energy इतना है अगर मैं यहाँपर, क्या करता हूँ zum झाशका है, इस Reaction को इस पाद से फ्लू करेगा यहां पर नेगेटिव के टाइम पर है यह नेगेटिव के टाइम पर है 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 नेगेटिव के टाइम कुछ इस तरह से लिगे जाएगा यहां पर positive के case में यह एक्टिविशन एनरजी यह positive के case में तो यहां पर हमने यह देखा कि positive catalyst rate of reaction को बढ़ा रहा है by decreasing activation energy negative catalyst rate of reaction को कम कर रहा है by increasing activation energy ठीक है तो catalyst का effect बस इतना सा है आपके लिए तो जल्दी से ले लो इसका screenshot फिर आगे बात करते हैं तो ले लिया है भाई आपने इसका screenshot और इसी के साथ आज हमने खतम कर लिया है हमारा physical chemistry का नाश चाप्टर डाइस chemical kinetics को हमने खतम कर लिया है भाई ठीक है chemical kinetics में जितने भी important question बन सकते थे वो आपके पास हैं जिसने अभी तक वीडियोज नहीं देखी है भाई जाएं वीडियोज देखें और अपने marks एकदम perfect कर लें क्योंकि बाबाजी ने लाया है मतलब इस बार 95% आप आराम से क्रॉस करने वाले हो भाई इस वीडियो में इतना ही जै हो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो